से पहले जिस कोल इंडिया को आप समझते थे कोयला, वो हीरा निकला है, भले ही वक्त लगाया हो लेकिन पैसे बना के दिए और वो इसलिए आज हम उसका जिक्र करें कि वो अपनी इश्यू प्राइस, IPO प्राइस से ऊपर निकल चुका है। <coughs> डेटा क्या कह रहे हैं और क्या IPO प्राइस से ऊपर निकलने के बाद इस स्टॉक की री रेटिंग के आसार हैं, क्वेश्चन मार्क बता रहे हैं आशीष। आशीष बताइए।
सर इस साल का तो सच में हीरा है क्योंकि छियासठ परसेंट का रिटर्न साल की शुरुआत से अब तक दे दिया है और दूसरा निफ्टी का टॉप गेनर है जहां पर बढ़िया रिटर्न्स बने।
सोचो, कोई लेने को तैयार नहीं था सवा सौ में, हाँ?
छियासठ परसेंट
आज देखो ढाई सौ में लाइन लगी,
ढाई सौ पे आ गया।
सर लेकिन अभी भी ऐसे कुछ फैक्टर्स लग रहे हैं जिससे लग रहा है कि स्टॉक में और भी तेजी आपको आ सकती है। एक तो 245 के ऊपर निकलेगा तो IPO प्राइस का जो है ब्रेकआउट यहाँ पर आएगा, लेकिन लगातार तीन तिमाहियों से अगर आप देखें तो नतीजों का ट्रेंड भी काफी अच्छा है। इनफैक्ट ये जो दूसरी तिमाही है इसके भी मैं अगर अनुमान बताऊं आपको तो यहाँ पर भी इनके जो मार्जिन है इसमें आपको चौदह परसेंट से बढ़कर अभी करीब करीब सत्रह परसेंट रहने का अनुमान है, यानी इस बार के भी जो नतीजे आएंगे वो आपको अच्छे देखने को मिलेंगे। दरअसल काफी लंबे समय से जो कोल शॉर्टेज की बातें चल रही है, सप्लाई की दिक्कतें हो रही हैं, इसके चलते जो ई ऑक्शन प्रीमियम है या फिर ई ऑक्शन रियलाइजेशन है इसमें एक लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है और इस बार भी अनुमान है कि अच्छे नतीजे इसके दम पर आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप देखें तो सर बड़ी री रेटिंग जो होगी कोल की, इंडिया की, तो उसको होगी कोल गैसिफिकेशन के चलते। थोड़े दिन पहले मैंने आपको बताया भी था कि किस प्रकार से कोल गैसिफिकेशन कोल इंडिया के लिए बड़ा गेम चेंजर हो सकता है। तो यहाँ पर जो इन्होंने पीएसयू के साथ टाई अप किया है तो इससे एक बड़ा फायदा होगा। और साथ में अगर आप देखें तो ऐसे वॉलेटाइल बाजार में एक चीज जो आपको बहुत बढ़िया कंफर्ट देती है वो है डिविडेंड यील्ड। और डिविडेंड के मामले में कोल इंडिया एक पूरी डिविडेंड मशीन है। सात परसेंट की डिविडेंड यील्ड अभी भी आपको मिलती है। करीब करीब उनतीस हजार करोड़ का कैश हो। लोग कहते हैं कि कोल इंडिया ने पैसे बनाकर नहीं दिए, दो सौ पैंतालीस पर अभी आया, लेकिन इसकी दो हज़ार दस में लिस्टिंग हुई थी और वहां से अगर आप अभी तक देखें तो स्टॉक ने एक सौ इक्यानवे रुपए का डिविडेंड टोटल दे दिया। तो स्टेबिलिटी तो है सर, थोड़ी सी
कम तो है। देखो हाँ, आप ट्रैक करते हो, लिंक लेके आए, इसका मतलब नहीं कि मैं आपका मतलब आंख बंद करके मतलब मैं समर्थन कर दूं।
स्टेबिलिटी है।
एक सौ इक्यानवे रुपये दिया डिविडेंड पूरे, तो मतलब आप बेसिकली दस साल में आपको दो सौ रुपये मिले, एक सौ नब्बे रुपये, दो सौ पैंतालीस पे, यानी कि आपकी कैपिटल लगभग इससे ज्यादा उतना तो।
एक सौ इक्यानवे। हम्म नहीं सर, दो ऐसा नहीं है कि दस साल में पहली बार ये दो सौ पैंतालीस के पार निकला, इससे पहले भी शायद चार सौ वगैरह के हाई भी मारे इसने।
एक बार चार सौ गया था।
ये तो साढ़े तीन साल के हाई पे दोबारा आया है।
अच्छा अभी वापस आया, मुझे लगा कि लिस्टिंग के बाद में।
हाँ, ऐसा नहीं है कि कभी उसके बाद आया ही नहीं प्राइस पे।
अच्छा फिर तो ठीक है, फिर तो इतना मतलब फिर तो ठीक बात है, फिर तो। और वो तो पहले होता भी था, हर साल ढाई सौ आता था, सवा सौ आता था, ढाई सौ आता था, सवा सौ आता था।
वहीं पर रहता था यस।
तो जो सवा सौ में लेता है उसको कभी नुकसान नहीं होता, और ढाई सौ में अब तक लोगों ने जब जब बेचा है ढाई सौ तीन सौ की रेंज में वापस मिल भी जाता है। चलो ठीक, ये है कोल इंडिया।